दोस्तो इस कहानी की शुरुआत में हमें बताय जाता है कि आज से हजारों साल पहले इंसान और ड्रेगन्स एक साथ राग करते थे लेकिन इंसानों का लालस दीरे दीरे बढ़ने लगा और उन्होंने जंगर और बालों को काट कर घर बनाना शुरू कर दिया तब ड्रेगन्स ने इंसानों को समझाने की बहुत कोशिस की लेकिन इंसानों ने ड्रेगन्स का ही सिकार करना शुरू कर दिया उस समय पेट्रियोसिस नाम के एक आदवी ने ड्रेगन्स का सिकार करने के लिए एक बहुत ही खतरना ड्रेगन बना दिया जिसका नाम नेटल ब्रेट था लेकि पेट्रियोसिस नेटल ब्रेट को कंट्रोल नहीं कर सका तब नेटल ब्रेट पेट्रियोसिस को ही मार करके खा ग अब अजारों साल बीच चुके होते हैं और हम एक घाटी में कुछ ड्रेगन्स को देखते हैं जो की छिप करके रह रहे होते हैं यहां पर हम फाइट ड्रेक नाम के एक सिल्वर ड्रेगन को देखते हैं इसका सबी ड्रेगन्स मजा कोड़ा रहे होते हैं वो उसे कच्छा नेम मैं भी दुनिया को घूमना चाहता हूं इसके सोरं कहती है कि यह जग हमारे लिए सबसे सुरच्चत है क्यों कि यहां पर इंसान नहीं आ सकती इसके बाद में सोरं अपने घर चली जाती है और फाईड्रेक्स लेटिवेट नाम के बूर ड्रेगन के पास जाता है इस लेटिव दुनिया के दूसरे चोर पर है और वो पाड़ियों के बीचों बीच है यह सुनकर के फाईड्रेक्स बहुत को सोजाता है वह अगले दिन सोरं को रिम हैवन के बारें बताता है इस पर सोरं कहती है कि रिम हैवन जैसी कोई जगे नहीं होती वो सिर्फ एक कानी है तब दोनो गवराने लगते हैं तब ड्रेगन का लेटर बॉटर नेट सब को सांध करता है वो सबसे कहता है कि इंसान अगर इसी तरह से आते रहे तो वो पूर्नम की रात तक यहाँ पर आ जाएंगे उससे पहले हमें अपने लिए च्पने की जगे डूनने में लग जाते हैं तब ही और यहाँ दोगन की जरूरत नहीं है क्योंकि हम रिम ओफ हैवन को डूनेंगे और हम सब को वहाँ पर लेटर करके जाएंगी तब ही सुरन को उसके प्रेंट्स बुरा लेती है इसके वाँत सोरन अपने फदर से कहते हैं कि हमारे लिए कोई जगा सुरचित नहीं है तब सुरण के ऐदर कहते हैं कि अगर कोई सुरचित जगा होती है तो हम अब तक होएं पर होते हैं। और फाइट है जाती है और दोनों रिम Heaven की कोज में निकल जाते हैं तब इस soren faider Дав कहते है कि हमें कहाना है मेरे partner इस यीसर फाड़र कहता है कि उसी सिर्फ इतना पताए कि र威प heaven दुनिया के के दूसरे चोर पर है तब दोनों को एक city दिखाई ह देती है वो हम भी Rim of Heaven के बारे में पता कर सकते हैं अब दोनों सिटी में जाने का फैसला करते हैं और सहर की तरफ जाने लगते हैं मैं सिटी में हम Ben नाम के एक लड़की को देखते हैं जो के एक सौब से नेकलेस चुरा करके भाग रहा होता है उसके पीचे सौब का मालिक पड़ा होता है Ben मालिक से बचने के लिए ड्रेगन कार्नेवल में घुश जाता है और वहां से एक कॉस्टुम पहन करके भाग जाता है सोरन ओफ फाइट्रेक भी सहर में आ गए होते हैं करने फाइट्रेक से कहती है कि मैं रिम ओफ एवन के बारिम पता करने जा रही हूं क्योंकि मैं छोटी है और तुम तब तक चिप करके रहना नहीं तो तुम से कोई डर जाएगा इसके बाद फाइट्रेक गोडाउन में चिपने के लिए चला जाता है उसे वहां पर एक बिच्टर दिखाई देता है साथ ही वहां पर एक पोश्टर होता है जिस पर एक आजमी ड्रेगंज की राइट कर रहा हुता है इससे फाईट्रेक को सिलिटवेट की काणी यादाती है कि पहले के इस टैम में ड्रेगंस और इंसान एक सातु में उड़ान भरा करती थे और उन इसानों को ड्रेगर राइडर कहते थे तभी वहाँ पर बेहन आ जाता है क्योंकि बेहन ょहीं पर रहता है बेहन फार्ड्रेग को देख कर के डर जाता है तभी उसे लगता कि साइद कोई ड्रेगन की कॉस्ट्यूम पहन करके उसके साथ में मज़ा कर रहा है वो फाइट ड्रेग का मों खोल करके देखने लगता है जब उसे पता चलता कि फाइट ड्रेग असली है तो उसकी हालत खराब हो जाती है तब फाय ड्रक बेन की कॉस्ट्यूम को देख करके कहता है कि तुम तो एक ड्रेगर राइडर हो तब बेन समझ जाता है कि ड्रेगन उसे ड्रेगर राइडर समझ रहा है बेन ड्रेगन से बचने के लिए जुट बोल देता है वो कह देता है कि हाँ मैं यह ड्रेगन राइडर हूँ यह सुनते ही फाइडर खुश हो जाता है वो बेहन से कहता है कि आ तुम रिम उफ हैवन ढूनने में मेरी मदद करोगे तब यह सोरन भी वहाँ पर आजाती है वो बेहन को देख करके ड़ जाती है वो फाय ड्रेक से कहते है कि तुम इंसानों के सामने क्यों आए ये बुरे होते ही तब फाय ड्रेक कहता है कि ये ड्रेगर राइडर है ये हमें रिम ओफ हैवन ले जा सकता है तब बैन को ढूंटते हुए पुलिस भी बाहर आ जाती है बैन पुलिस से बचने के लिए फाय ड्रेक के साथ चलने के लिए तयार हो जाता है इसके बाद में वो तीनों वहाँ से निकल जाती है पुलिस वाले ड्रेगर्स को देख करके हैरान रह जाती है अब बेन फाइट ड्रेक से पूछता है कि ये रिम ओफ हेवन कितनी दूर है जिसपर फाइट ड्रेक बता देता है कि वो दुनिया के दूसरे चूर पर है ये सुनते ही बेन डर जाता है और फाइट ड्रेक को नीचे उतारने को कहता है फाइट ड्रेक एक जंगल में जाकर के लेंड हो जाता है बैन फाइट ड्रक और सोरें से कहता है कि मैं तुमारे साथ इतनी दूर नहीं आचकता इस पर फाइट ड्रक कहता है तुम तो हमारी मदद करने वाले थी लेकर बैन उसकी बात नहीं सुनता है और वो वहां से चला जाता है तब बैन को तीन बोने दिखाई चिप जाता है तब यह वह उने फाइट ड्रक को देख लेते हैं वह से कहता है कि तुम तो एक सिल्वर ड्रेगन हो जो कि बहुत ज्यादा कम होते है तब उनमें से एक बोना अपने साथियों से कहता है कि मैं पानी लेना भूल गया हूं और वह पानी का बहाना बना करके वह से चला जाता है बेन भी छिप करके सब कुछ देखरा होता है अब दोनों भूने रन्हें फाय ड्रक कुछते हो तब उन्हुन को डूहने जा रहा है जिस पर बॉनopf सिहिन के बारे में किसी को भी नहीं पता है अगर तमप्तम号 मिल गया तो कहानी के लगल चांदी सोने से भी महगी हो जाएगी लेकर फाइट ड्रेक को उनकी बात समझ नहीं आती है बेंड सोने चांदी का नाम सुनते ही खुष हो जाता है वो खुछ से कहता है कि अगर सोना चांदी मुझे मिल गया तो मुझे आगे से चोरिश नहीं करने पड़ेगी वो बोनों के जाने के बाद में वापस से आ जाता है और फाइट ड्रेक से कहता है कि हम तीनों मिलकर के देम ओफ हैवन को डूनेंगे तबी सोरन बेन पर गुस्ता होती है बोच से कहते है कि तुम हमारे साथ नहीं आच लगते क्योंकि तुम जूटे और मकार हो अब दौनों में बहस होन सिंगा यह सुनकर और फाइट्र को जाता है कि उसकार करने के लिए पाड़ी की तरफ जाने लगता है तो फाइट ड्रेक देखता है कोई उनकी तरफ और पाड़ी के वहां से उढ़ जाता है में वो तीनों बैब से बड़ी से रेम ऊफ हैवन की तरफ जा रहा होती तब ही बड़े से रेती ले तूपान में फज जाते हैं और नीचे गर जाते हैं टुन टेक भी नीचे गर जाता है अब जब Ben को होसाता है तो वो देखता है कि वो रेकिस्तान में हैं सोरण भी वहीं पर होती है लेकिन फाइट ड्रक उन्हें दिखाई नहीं देता वो फाइट ड्रग को ढूनने लगते हैं उन्हें एक खंडर दिखाई देता है और उसके अंदर चले जाते हैं जहाँ पर फाइट ड्रग भी उस पड़ा होता है उसे उठाने लगते हैं तभी वहाँ पर एक creature आ जाता है जिसे कि Ben डरने लगता है तभी Ben उस creature से कहता है कि मैं तुमसे नहीं डरता हूँ क्योंकि मेरे पास dragon है लेकिन Ben को नहीं पता होता है कि fire drag आग नहीं निकाल जाकता आप creature उन पर attack करने के लिए आगे बढ़ता है तभी fire drag आग निकालने की कोज़िस करता है लेकिन उसके मों से सिर्फ कुछ चिंगारी ही निकलती है तभी वहां पर प्रोफेसर ग्रीडबुड आ जाते है वो एक सीसे की मदद से creature को रोग देते है क्योंकि वो creature खुद को सीसे में देख करके फ्रीज हो जाता है वो प्रोफेसर सिल्वर ड्रेगन को देख करके हैरान रह जाते है वो कहते हैं ये तो बहुत ज़्यादा अनौका ड्रेगन है इसको बेन कहता है कि हाँ ये कुछ ज़्यादा ही अनौका है क्योंकि इसको तो आग निकालना भी नहीं आता ये सुनकर के फाइट ड्रेग को बुरा लगता है और वो वहाँ से बार चरा जाता है इसके बाद में तीनों मिलकर के फाइट ड्रेग को डूनने लगते हैं अब बेन को फाइट ड्रेग मिल जाता है वो उदास बैटा होता है बेन उससे माफी मंगता है मैं इन फाइड्रेक से पूछता है कि आखिर तुम रिम ओफ हैवन क्यों डूनना चाहते हो तो फाइड्रेक उसे बता देता है कि उसके जैसे और भी ड्रेगन है जो कि खत्रे में हैं मैं उन सब को रिम ओफ हैवन ले जाना चाहता हूँ जिस पर बेन कहता है कि मैं तुम्हारे साथ हूँ और हम सब मिलकर कि रिम ओफ हेवन को डून लेंगे ये सुनकर कि फाइडरेक को सो जाता है तब ही प्रोफेसर भी वहाँ आ जाते है वो उनसे कहते हैं कि मेरा केम पास में है तो वहाँ पर जा करके आराम कर सकते हो इसके बाद में वो सबी केम पर पहुंच जाते हैं वहाँ पर तरह तरह के क्रीचर्स होते हैं प्रोफेसर सब को बताते हैं कि वो अनों के जीवों को खुज करके उनकी देखरेक करता है प्रूफेसर उनसे पूछते हैं कि तुम काँ पर जा रहे हो तो फाइर डरे को उन्हे बता देता है कि वो Rim of heaven को डूनने जा रहा है तब प्रोफेसर एक map दिखाता है वो उनसे कहता है कि मुझे जितना Rim of heaven के बारे में बता है उसके मताबिक Rim of Heaven एमालियाज की पाडियों में है परोफेसर बताते हैं कि मेरी एक फ्रेंड है जिसका नाम सोविसा है जो कि ड्रेगन के बारे में सब कुछ जानती है लेकिन उसे भी Rim of Heaven का सही पता नहीं पता है तब प्रोफेसर को एक हजार आख वाले जिनी के बारे में याद आता है वो बताता है कि यह जिनी तुम्हे रिम आफ हैवन का सही पता बता सकता है कि उसे सारे सवालों के जवाब पता है लेकिन वो बहुत ज़्यादा गुस्य वाला है प्रोफेसर मैप में एक निसान लगा करके बताता है कि जिन यहीं कहीं पर हो सकता है लेकिन उस तक पहुंचने के लिए तुम्हें बहुत सारी कटनाजियों का सामना करना होगा इसलिए तुम कल सोबह वहां के लिए निकल जाना इसके बाद में सभी सोने के लिए चले जाते हैं तब प्रोफेसर को बेन के बैग से एक नीच पेपर मिलता है जिसमें के बेन के पेरन्ट्स की कार एक्सिडन की कवर होती है प्रोफेसर समझ जाते हैं कि बेन अकेला रहता है और वो अनाय थै वहीं हम ट्विंटेक को देखते हैं जो इन सब की सारी बातें सुल लेता है वो वीडियो कॉल पर नेटर ब्रेट को बता देता है कि रेम ओफ हैवन हेमाले आज में है लेकर उसका साही ठीकाना एने भी नहीं बता है इसलिए वो कल एक अजार आख वाले जिनी के पास जा रही तव नेटर ब्रेट ट्विंटेक से कहता है कि तुम उनका पीचा करते रहो मैं भी वहां पर पहुंच जाओंगा इसके बाद नेटर ब्रेट उस बाहने के साथ में अपने माली के गरएज में जाता है जहांपर उसके माली की समरीन होती है जो कहीं पर भी जा सकती है इसके बाद में बो दौनों उसमें बैट करके निकल जाते हैं अब अगली सुवह बैन अपने बैग में नीज पेपर को चेक कर रहा होता है जब उसे नीज पेपर नहीं मिलता है तो वो परिशान होने लगता है तब प्रोफेसर उसके पास आते हैं जिनकी नहर के काफी करीब पहुंँ पहुंग जाते हैं यह एक जगहाँ पर आराम करने के लिए रुखते हैं तभी एक बड़ा सा गिद सोरन को उड़ा करके ले जाता है फाइट ड्रेक और बैन सोरन को बचाने के लिए उसके पीछे जाते है गिद सोरन को ले करके अपने गौंसले में पहुंच जाता है तभी फाइट ड्रेक उसके सामने होता है तबी फाइट ड्रेक की आँके अचानक से सफेद हो जाती है और उसके मौँ से नीली आग निकलने लगती है जिससे गित डर करके भाग जाता है अब सोरन और बेन बहुत खुश होते हैं बेन फाइट ड्रेक से कहता है कि तुमने आग उगलना सीख लिया है इसे फाइट ड्रेक भी बहुत खुश होता है तबी वो देखते हैं कि वो जिनी की नहर के सामने ही है वो नहर बहुत जादा हरी बरी होती है इसके बाद वो तीनों जिनी को डूनने के लिए उस नहर में चले जाते हैं तबी बेन को एक खराफ गाड़ी दिखाई देती है बेन देखता है कि गाड़ी के होर्म पर लिखा होता है प्रेस प्लीज वो तुरंती उस गाड़ी के होर्म को प्रेस कर देता है अड़ी के होरन को प्रेस करते ही गाड़ी के सालिन से एक बड़ा सा जिनी बाहर आ जाता है वो जिन को देख करके बहुत ही जादा खुस होते हैं जिनी उनसे कहता है कि पूछे तुम्हें क्या पूछना है वो जिन से कहता है कि हमें बताओ कि रिम ओफ हैवन कहां पर नहीं है यह सुनकर कर जिनी भी हैरान रह जाता है वो बेहन से कहता है कि यह कितना वेवूदा सवाल है ऐसी तो बहुत सारी जगह हैं जहां पर रिम ओफ हैवन नहीं है अब जिन परिसान हो जाता है इसलिए वो शुनकर ने गलती से कह देती है कि हमें यहां से बार निकलना है the इस उनकर कर जिन गुस्थी ना जाता है कि यह सवाल से कई लोगों ने फूचा होते है व Recommky जिन उपर अटेक करने वाला होता है तो भी वहाँ पर Netव दिवाल्ड की बज़े से अजीवों गुरिब हरकती कर रहा होता है। तबेश़ों देखते हैं कि प्रोफेसर की दुष्पास में ही रहती है। इसलिए वो तीनों प्रोफेसर की दोस्त के गाहं में पहुंच जाते हैं। वहां की लोग बेन को देख करके बहुत कुस होते हैं, बहुत से अपना मसिया समझ रहे होते हैं, अब बेन भी ठीक हो जाता है, बहुत सब बेन को लेकर के प्रोफेसर की दो सुविसा के पास आ जाते हैं, सुविसा बेन को देख करके बहुत कुस होती है, वो सिल्वर समझ रही होती है, इसके बाद में सुवयसा उन سब कॊपराने मंदिर ले करके जाती है, वहांपर ऐद्रेग सबीसा से पूचता है कि रेम ओफ हावन कहां पर है कर सुभशा कहते है कि रेम ओफ हावन के बारे में किसी को भी नहीं पता है वो बताती है कि बॉरन ड्रेगन की सवारी करने वाला पहला इंसान था जब नेटर ब्रेट ने ड्रेगन पर हमला किया तो बॉरन सभी ड्रेगन को लेकर कि रिम ओफ हैवन चला गया और उसने रिम ओफ हैवन की दरवाजे को एक खास चावी की मदद से बंद कर लेकि नेटर ब्रेट ने चावी पाने के लिए बॉरन को ही मार दिया लेकिन बॉरन ने मनने से पहले वाविसे मारी की थी कि जब किसी को रिम ओफ हैवन मिल जाएगा तो चांदी सोने से भी महगी हो जाएगी ये सुनकर के सोरन को यकीन हो जाता है कि रिम ओफ हैवन सच मे है तब बैन को उसके बैक से अबाद सुनाई दी और वो ट्विंटेक उता है वो ट्विंटेक को बान निकाल ले थे हैं तो वो सब को देखा कि डर जाता है वो उन्हें बता देता है कि नेट प्रेट ने उनका पीछा करने के उसे भीज आये यह सुनकर करे सोरenge ट्ड्यक को मानने के लिए आगे बढ़ती है तब फाईड्यक ट्विन्तेक से पूछता है कि आज ने अप मेरे चाज़ता है तो वो बतादेता है कि ने अप लेटर तुम्हारे ज़्यकर Grand threw जाता है तब दिए को न स्वेल डूंसे और चाहे है तब टुंट्येक कहता है कि मैं न स्वारे कि नहीं से और मेरे बारे में नहीं बताऊंगा तो क्या तुम मुझे छोड़ दो जिस्कर सोरण ह greatness कर देती यह इसके बाद में Twintag Nettabret को बताता है कि रेम आफ हेवन अंटार्टिका में है और सभी अंटार्टिका की तरफ ही जा रहे ही तब यचानक से उसके हाथों से फोन गर जाता है इससे Nettabret सब को देख लेता है वो समझ जाता है कि Twintag उससे जूट बोल रहा है तब सभी सा सबसे कहती है कि Nettabret के आने से पहले तुम रेम आफ हेवन को ढूण लो इसके बाद फाइडरेक बैंस से पूछता है कि तुम्हें जिनी ने क्या दिखायता तब बैन बताता है कि उसने आदे चांद वाली पारी देगी थी जिसवर बैन सुविसा से कहता है कि मैं ड्रेगर राइडर नहीं है तो कुछ भी नहीं जानता तब सुविसा कहते है कि तुम्हें खुद पर वरुसा करना होगा इसके बाद मैं सुविसा बैन को एक जैकेट दे देती है बैन ट्विंटर को भी अपने साथ ले लेता है और तीनों वहाँ से निकल जाते हैं अब सभी किसी तरह से आदे चांद वाली पारी को डून लेते हैं इसके बाद मैं बैन आगे का रास्ता दिखाने लगता है तवी नेटर ब्रेट मैप को फॉलो करते हुए वहाँ पर आ जाता है और वो फाइट ड्रेक का पीछा करने लगता है तवी अचानक से बर्फ नीचे दश जादी और नेटर ब्रेट नीचे गर जाता है इसके बाद मैं फाइट ड्रेक सभी के साथ में रेम आफ हेवन के दरवाजे पर पहुंच जाता है इसके बाद मैं वो सभी अंदर गुफा में आ जाते हैं लेकिन वहाँ पर रेम आफ हेवन नहीं होता है वहाँ पर सिर्फ एक ड्रेगन की मूर्ती होती है इससे सब परिशान होने लगते हैं वही हम Natter Bread को देखते हैं जो कि जिंदा होता है वो तेजी से चीखने लगता है उसकी आवाज Ben सुलेता है वो Fire Drag और सोरन से कहता है कि हमें यहाँ से निकलना चाहिए नहीं तो हम मारे जाएंगे लेकिन Fire Drag Rim of Heaven को ढूनना चाता है तब Ben कहता है कि Rim of Heaven जैसी कोई जगह नहीं है वो भी एक कहानी थी लेकिन Fire Drag उसकी बात नहीं सुनता है तब Ben गुस्ते में वहाँ से बाहर चला जाता है तब वो Natter Bread को देख लेता है इसलिए वो एक पतर के नीचे छिप जाता है इसके बाद में Natter Bread गुफा की तरफ चला जाता है तब उसके सरी से एक टुकड़ा नीचे गर जाता है जब Ben उसे उठाता है तो वो सोने का होता है तब Ben को वो वविस्तिवारी याद आती है जिसमें कहा गया था कि जब Rim of Heaven मिल जाएगा तब चांदी सोने से भी मैगी हो जाएगी अब Ben उस पहली का मतलब समझ जाता वो इन Natter Bread गुफा के अंदर आ जाता है तब ही सोने फाइड्रेक से कह दिया कि हमें किसी तरह से यहां से बच करके भागना होगा तब ही फाइड्रेक कहता है कि मैं अब नहीं वागूँगा मैं Natter Bread का सामना करूँगा इसके बाद में वो Natter Bread के सामने आ जाता है लेकिन फाइड्रेक उसके सामने बहुत जादे कमजोर होता है तब ही वहां पर Ben आ जाता है और वो बेन को भी पकड़ लेता है तब ही नेटरबरे बेन को खाने वाला होता है यह देख करके फाइडर डर जाता है और उसके मुhn's से आग निकलने लगती है इसके बाद फाइडर अपनी पूरी आग से नेटरबरेट पर अटेक करता है जिससे एक इनेट अबर पूरी तरह से पगल जाता है तब ही वो देखते हैं कि नेट अबरेट के सरीर में एक चावी थी जो कि हैवन की की होती है इसके बाद में बेन चावी को उठा लेता है और वो ड्रेगन के स्टेचू में लगा देता है जिससे कि heaven का दरवाजा खुल जाता है इसके बाद में तीनों अंदर आ जाते हैं वो देखते हैं कि remote heaven बहुत ही जादा सुन्दर जगए और वहाँ पर बहुत सारे dragons होते हैं इसके बाद fight drug बैंसे कहता है कि तुम भी हमारे साथ में रह सकते हो उसने rim of heaven को ढून लिया है वो उन्हें चांद का फूल दिखा देता है जिससे सब को rim of heaven पर यकीन हो जाता है अब सब ही rim of heaven की तरफ निकल जाते हैं fight drug राष्ते में सब को बताता है कि सब इंसान बुरे नहीं होती इसके बाद fight drug बेन को आखिर बाद अलविदा कहते हुए rim of heaven की तरफ चले जाते है अब बेन बहुत ज़्यादा खुस होता है और उसके साथ में twin tech भी होता है और इसी के साथ में इस film का यह पर end हो जाता है अगर आपको movie के explanation अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू से कर लेना